हेलो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में। इससे पहले हम लोग सूक्ष्मदर्शी के बारे में पढ़ा था, जिसमें एक सरल सूक्ष्मदर्शी के बारे में, जिसमें आपने देखा था एक आवर्धक लेंस था, ठीक है, और इसके सामने एक वस्तु रखी गई थी, बिंब, जो फोकस दूरी पर नहीं थी, फोकस दूरी से नज़दीक थी, तो इसका यह आभासी प्रतिबिंब बनाया था, ठीक है। इसके लिए यम का मान निकाला गया था, आवर्धन क्षमता का मान, और ठीक है कोण थीटा का मान भी निकाला गया था। अब हम लोग पढ़ेंगे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में। वास्तविक फोकस दूरियों के लेंसों के लिए, ठीक है, वास्तविक फोकस दूरियों के लेंसों के लिए किसी सरल सूक्ष्मदर्शी का अधिकतम आवर्धन, ठीक है, अधिकतम आवर्धन जो है वह ग्रेटर देन या इक्वल टू नाइन हो सकता है। वास्तविक फोकस दूरी के लेंस के लिए किसी सरल सूक्ष्मदर्शी का अधिकतम आवर्धन ग्रेटर देन या इक्वल टू नाइन होता है। अधिक आवर्धन के लिए क्या करेंगे आप? तो अधिक आवर्धन के लिए दो लेंसों का उपयोग किया जाता है, जिनमें एक लेंस दूसरे लेंस के प्रभाव को बढ़ाता है। अधिक आवर्धन के लिए दो लेंसों का उपयोग किया जाता है, जिसमें से एक लेंस दूसरे लेंस के प्रभाव को संयुक्त करता है, बढ़ाता है। इसे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कहते हैं। चित्र में संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का व्यवस्था आरेख दर्शाया गया है। चित्र में संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का व्यवस्था आरेख दिखाया गया है। बिंब के सबसे निकट, ठीक है, वस्तु, बिंब मतलब वस्तु के सबसे निकट के लेंस को अभिदृश्यक कहते हैं, जो वस्तु का वास्तविक उल्टा आवर्धित प्रतिबिंब बनाता है। वास्तविक उल्टा आवर्धित प्रतिबिंब बनाता है। यह प्रतिबिंब दूसरे लेंस के लिए वस्तु का कार्य करता है। इससे दूसरे लेंस को नेत्रिका कहते हैं, जो वास्तविक रूप से सरल सूक्ष्मदर्शी अथवा आवर्धक के रूप में कार्य करके अंतिम आवर्धित आभासी प्रतिबिंब बनाता है। ठीक है, तो आइए पहले चित्र 9.28 को समझते हैं। देखें ध्यान से, यह आपका संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है, जिसमें यह आपका अभिदृश्यक है, अभिदृश्यक, ठीक है। इसके निकट यह बिंब एबी को रखा गया है, वस्तु एबी को रखा गया है, ठीक है। तो वस्तु एबी अर्थात बिंब के निकट वाले लेंस को अभिदृश्यक कहते हैं, ऑब्जेक्टिव कहते हैं, ठीक है। इस वस्तु का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब ए डैश बी डैश, ठीक है, बनता है, जो आवर्धित होता है, ए बी से बड़ा होता है, ठीक है। यह जो प्रतिबिंब है ए डैश बी डैश, यह इस नेत्रिका के लिए ठीक है, यह दूसरा जो लेंस है इसके लिए यह ए डैश बी डैश वस्तु का काम करेगा, बिंब का काम करेगा। ठीक है, इस दूसरे लेंस को आईपीस या नेत्रिका कहते हैं। ठीक है, जो वास्तविक रूप से सरल सूक्ष्मदर्शी अथवा आवर्धक के रूप में कार्य करके अंतिम आवर्धित आभासी प्रतिबिंब बनाता है। तो इसका जो है या इसके लिए वस्तु का काम करेगा, बिंब का काम करेगा ए डैश बी डैश। इसका जो प्रतिबिंब बनेगा नेत्रिका के कारण यह बनेगा A double dash B double dash, A double dash B double dash बनेगा। तो दूसरे लेंस के लिए बिंब का कार्य करता है कौन, ए डैश बी डैश। इस दूसरे लेंस को नेत्रिका कहते हैं, इसको नेत्रिका कहते हैं, जो वास्तविक रूप से सरल सूक्ष्मदर्शी अथवा आवर्धक के रूप में कार्य करके अंतिम आवर्धित आभासी प्रतिबिंब बनाता है A double dash B double dash. इस प्रकार पहला उल्टा प्रतिबिंब नेत्रिका के फोकस बिंदु के निकट होता है। यह नेत्रिका से इतनी दूर होता है कि जो अंतिम प्रतिबिंब को अनंत पर बनाने के लिए उपयुक्त होता है तथा उस स्थिति के भी काफी निकट होती है जिस पर यदि प्रतिबिंब स्थित हो तो अंतिम निकट बिंदु पर बने। स्पष्ट है कि अंतिम प्रतिबिंब मूल बिंदु, मूल प्रतिबिंब मूल वस्तु के सापेक्ष उल्टा बनता है। अंतिम प्रतिबिंब जो है, जो ए बी है, उसके सापेक्ष उल्टा बनता है, A double dash B double dash. ठीक है, तो इस तरह से आपने देखा कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में दो लेंस लगे होते हैं, एक को अवदृश्यक कहते हैं, एक को नेत्रिका कहते हैं। अवदृश्यक के सामने बिंब वस्तु को ए बी को रखते हैं, जिससे इसका प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। यह बना हुआ प्रतिबिंब नेत्रिका के लिए वस्तु का काम करता है, जिससे नेत्रिका के द्वारा आभासी प्रतिबिंब A double dash B double dash बनता है। ठीक, अब हम संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के कारण आवर्धन प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो आवर्धन क्या होगा? तो किरण आरेख यह दर्शा रहा है कि अवदृश्यक के कारण रेखीय आवर्धन एच डैश बटे एच होगा। रेखीय आवर्धन क्या होगा? इसकी ऊंचाई एच है और इसकी ऊंचाई एच डैश है, तो रेखीय आवर्धन एम ओ के कारण, इसके कारण, ऑब्जेक्टिव के कारण, अवदृश्य के कारण एम ओ बराबर होगा एच डैश बटे एच, एच डैश बटे एच, या इसको लिख सकते हैं एल बटे एफ जीरो, एल बटे एफ जीरो। ठीक है, तो किरण आरेख यह दर्शा रहा है कि अवदृश्यक के कारण अर्थात रेखीय आवर्धन एच डैश बटे एच के बराबर होगा, एम ओ बराबर एच डैश बटे एच, यह बराबर होगा एल बटे एफ जीरो के। यहाँ हमने इस परिमाण का उपयोग किया है कि टेन बीटा बराबर, टेन बीटा बराबर एच बटे एफ जीरो, टेन बीटा बराबर एफ बटे एच बटे एफ जीरो। ठीक है, देखें यह आपका बीटा है कोण, ठीक है, यह कोण बीटा है, ठीक है, यहाँ पर भी कोण बीटा होगा। टेन बीटा क्या होगा? तो एच बटे एफ ज़ीरो या एच डैश बटे एच एल या एच डैश बटे एल हो जाएगा, यह दूरी एल, एच डैश बटे एल या एच बटे यह दूरी एफ ज़ीरो, लंब बटे आधार एच बटे यह एफ ज़ीरो या एच डैश बटे एल ज़ीरो एल, ठीक है, यह होगा। तो टेन बीटा बराबर एच बटे एफ ज़ीरो या एच डैश बटे एल। यहाँ एच डैश जो है वह पहले प्रतिबिंब का साइज है तथा बिंब का साइज एच है। अब दृश्य की फोकस दूरी एफ ओ है। पहला प्रतिबिंब नेत्रिका के फोकस बिंदु के निकट बनता है। दूरी एल अर्थात अपदृश्यक के द्वितीय फोकस बिंदु तथा नेत्रिका के पहले फोकस बिंदु के बीच की दूरी को संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की ट्यूब लंबाई कहते हैं, जिसको एल से प्रदर्शित किया जाता है। अपदृश्यक के द्वितीय फोकस बिंदु तथा नेत्रिका के पहले फोकस बिंदु के बीच की दूरी को संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की ट्यूब लंबाई कहते हैं, जिसको एल से लिखते हैं। ठीक है, अब चूंकि पहला उल्टा प्रतिबिंब पहला उल्टा प्रतिबिंब नेत्रिका के फोकस बिंदु के निकट बनता है, पहला जो प्रतिबिंब बनता है वह नेत्रिका के सामने उल्टा प्रतिबिंब बनता है। पहला उल्टा प्रतिबिंब नेत्रिका के फोकस बिंदु के निकट बनता है। ठीक है, इसलिए सरल सूक्ष्मदर्शी के लिए कोणीय आवर्धन एम आई हम प्राप्त कर सकते हैं, जबकि अंतिम प्रतिबिंब किसी निकट बिंदु पर बनता है उसके लिए एम आई बराबर क्या होगा, वन प्लस डी बटे एफ ई होगा। आई नेत्रिका के लिए आवर्धन क्षमता एम आई बराबर होगा one plus D by F E. सरल सूक्ष्मदर्शी के लिए, ठीक है, सरल सूक्ष्मदर्शी के लिए इसके कारण कोणीय आवर्धन एम आई प्राप्त होगा और एम आई बराबर होगा एक बटे डी बटे एफ ई, वन प्लस डी बटे एफ ई। जहां डी क्या है, डी है नेत्रिका से प्रतिबिंब की दूरी डी है। एफ आई क्या है, इस नेत्रिका की फोकस दूरी है एफ ई। तो इसके लिए जो कोणीय आवर्धन एम आई होगा वह वन प्लस डी बटे एफ ई होगा, वन प्लस डी बटे एफ ई होगा।
जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता है तो नेत्रिका के कारण कोणीय आवर्धन एम आई बराबर डी बटे एफ ई होगा। जब प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा तो नेत्रिका के कारण कोणीय आवर्धन एम ई बराबर डी बटे एफ ई होगा। अतः कुल आवर्धन जब प्रतिबिंब अनंत पर बनता है तो एम बराबर एम ओ एम ई होगा। कुल आवर्धन एम बराबर एम ओ एम ई होगा, या एम बराबर एम ओ का मान एल बटे एफ ओ और एम ई का मान डी बटे एफ ई, तो एम बराबर एल बटे एफ ओ इंटू डी बटे एफ ई होगा। अब चूंकि स्पष्ट है कि किसी छोटी वस्तु का बड़ा आवर्धन प्राप्त करने के लिए अवदृश्यक और नेत्रिका की फोकस दूरी कम होनी चाहिए, ठीक है, इसीलिए इसका सूक्ष्मदर्शी नाम रखा गया है। किसी छोटी वस्तु का बड़ा आवर्धन प्राप्त करने के लिए अवदृश्यक और नेत्रिका की फोकस दूरी कम होनी चाहिए। अगर एफ ओ एफ ई कम होगा तो एम का मान अधिक होगा। व्यवहार में एक सेंटीमीटर से कम फोकस दूरी का लेंस बनाना अत्यंत कठिन कार्य है। व्यवहार में एक सेंटीमीटर से कम फोकस दूरी का लेंस बनाना अत्यंत कठिन कार्य है। इसी के साथ यल को बड़ा करने के लिए बड़े लेंसों की आवश्यकता होती है। जैसे अगर एफ ओ बराबर एक सेंटीमीटर हो और एफ ई बराबर एफ एक सेंटीमीटर का अवदृश्यक हो, एफ ई बराबर दो सेंटीमीटर की नेत्रिका हो तथा ट्यूब की लंबाई बीस सेंटीमीटर हो, तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए आवर्धन एम बराबर एम ओ एम ई अर्थात एल बटे एफ ओ इंटू डी बटे एफ ई ढाई सौ हो जाएगा। आवर्धन कितना हो जाएगा? ढाई सौ गुना हो जाएगा। अन्य विभिन्न कारक हैं जैसे कि वस्तु की प्रतिदीप्ति भी प्रतिबिंब की दृश्यता और गुणता में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। वस्तु की प्रतिदीप्ति भी, वस्तु की चमक भी प्रतिबिंब की दृश्यता और गुणता में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। आधुनिक सूक्ष्मदर्शियों में अवदृश्यक और नेत्रिका जो हैं बहु अवयवी लेंसों द्वारा बनाए जाते हैं। आधुनिक सूक्ष्मदर्शियों में अवदृश्यक और नेत्रिका बहु अवयवी लेंसों द्वारा बनाए जाते हैं, जिसके कारण लेंसों का प्रकाशिक विपतन अर्थात दोष को कम करके प्रतिबिंब की गुणता में सुधार किया जा सकता है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि जो आधुनिक सूक्ष्मदर्शी है इसमें अवदृश्यक और नेत्रिका बहु अवयवी लेंसों द्वारा बनाए जाते हैं, जिसके कारण लेंस के प्रकाशिक विपतन अर्थात दोष को कम करके प्रतिबिंब की क्वालिटी में सुधार किया जा सकता है। ठीक है, तो यह था आपका संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में। ठीक है, अब हम लोग दूरबीन के बारे में पढ़ेंगे, दूरदर्शक के बारे में पढ़ेंगे।